तो साथियों, यहाँ पे सबसे पहले हम बात कर लेते हैं BAJAJ FINANCE के बारे में। कंपनी की अगर हम क्वार्टरली परफॉर्मेंस की बात करें तो despite the growth in AUM 31 percentage Y O Y, profit के ग्रोथ की बात करें तो 88 परसेंटेज की growth Y O Y basis पे थी। स्टिल स्टॉक में हमें उतना ज़्यादा मूवमेंट कुछ देखने को मिला नहीं है। इनफैक्ट अगर हम टेक्निकली बात करें तो BAJAJ FINANCE ने ये 50 डेमा का जो सपोर्ट था उसको ब्रेक किया, उसके बाद ये 100 डेमा के सपोर्ट को ब्रेक किया और फाइनली अगर मैं यहाँ पे आपको जूम करके दिखाऊं तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये 200 डेमा वाली लाइन है और कैंडल की जो क्लोजिंग है वो हमें 200 डेमा के नीचे देखने को मिल रही है। तो अब यहाँ पे सवाल आता है, is it the right time to add Bajaj Finance in our portfolio? और दोस्तों, इस क्वेश्चन का आंसर देने से पहले मैं यहाँ पे आपको ये क्लियर कर देना चाहता हूँ कि आपको यहाँ पता होना चाहिए कि आखिर इस स्टॉक में करेक्शन क्यों हो रहा है। नंबर अच्छे आए हैं उसके बावजूद स्टॉक में हमें वो रैली क्यों नहीं देखने को मिल रही है जो बाकी के स्टॉक्स में देखने को मिलती है। जनरली नंबर बेहतरीन आते हैं, एबव the expectation आते हैं, तो बहुत तेज़ी से वहाँ पे शूटअप आपको देखने को मिलता है। इनफैक्ट अगर आप यहाँ पे देखेंगे क्वार्टर वन के नंबर आए हुए थे कंपनी के, उसके बाद आप देखिए कितनी अच्छी रैली यहाँ पे आपको देखने को मिली थी। तो ऐसा कुछ क्यों नहीं हो रहा है BAJAJ FINANCE में? इनफैक्ट अगर हम वन ईयर का भी चार्ट फ्रेम देखें तो एक साल में BAJAJ FINANCE में एज सच कोई बहुत बड़ा मूवमेंट नहीं आया है। और अगर आपको इस आंसर, ये आंसर अगर आपको मिल जाए कि आखिर BAJAJ FINANCE में मूवमेंट क्यों नहीं आ रही है, गिरावट क्यों हो रही है, तो I think आप खुद ये आंसर अपने आप दे पाओगे कि क्या अभी ये सही टाइम है इस स्टॉक को ऐड करने का या नहीं, या थोड़ा वेट एंड वॉच करना चाहिए और आखिर क्या कंपनी के कुछ फंडामेंटल्स में चेंज हो रहे हैं या नहीं। तो गिरावट के पीछे का रीज़न जानने के लिए हम आ जाते हैं यहाँ पे कंपनी के कॉन कॉल पे। तो कॉन कॉल की अगर हम बात करें तो यहाँ पे कुछ सवालों के जवाब आपको मिल जाएंगे। सबसे पहला तो यहाँ पे कंपनी का कहना है कि कंपटीशन जो है काफ़ी इंटेंसिव हो गया है। वन ऑफ the reason यहाँ पे स्टॉक प्राइस के मूवमेंट का या फिर अगर हम कहें गिरावट का जो रीज़न है वो एक सबसे इम्पॉर्टेंट रीज़न यही है कि कंपटीशन काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुका है। अगर आप आज से चार साल पहले देखेंगे तो इस सेक्टर की अगर हम बात करें तो सिर्फ चार से पाँच कॉम्पिटिटर हुआ करते थे और आज की डेट में आप देखेंगे तो सेवनटीन कॉम्पिटिटर्स हो चुके हैं। और दोस्तों ये बात बहुत सही है, अगर आप अपने आसपास भी देखेंगे तो बहुत आपको बाई now पे लेटर जैसी स्कीम्स देखने को मिलेंगी, बहुत सारी बहुत सारी लेंडिंग स्कीम्स आपको देखने को मिल जाएंगी, बहुत सारे लेंडर्स आपको देखने को मिल जाएंगे जो क्लियर कट बताते हैं कि काफ़ी ज़्यादा यहाँ इस सेक्टर में कंपटीशन हो चुका है। और मार्केट को इसी चीज़ से डर लगता है। डर क्यों लगता है? क्योंकि BAJAJ FINANCE इस सेक्टर का मार्केट लीडर हुआ करता था, इनफैक्ट अभी भी मार्केट लीडर है। और यहाँ पे जब कंपटीशन बढ़ जाता है तो वहाँ पे ग्रोथ से ज़्यादा चिंता हो जाती है अपने मार्केट शेयर को प्रोटेक्ट करने की।
अब आप खुद से ही सोचिए, अगर यहाँ पे मार्केट में एक दो ही कंपनियाँ होंगी तो वो अपने मार्जिन को काफ़ी अच्छे से मेंटेन कर पाएंगी, लेकिन जब कंपटीशन बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा और किसी भी कंपनी को अपने प्रोडक्ट को सेल करना है तो वो कहीं ना कहीं मार्जिन के साथ कॉम्प्रोमाइज़ कर लेती है। हालांकि यहाँ पे मैनेजमेंट की जो कमेंट्री आई है इस पर वो थोड़ी सी नेगेटिव है। यहाँ पे ये कहना है कि अगर यहाँ पे मैनेजमेंट का ये कहना है कि अगर ये बोलें कि इन्होंने मार्केट शेयर को होल्ड किया है तो यहाँ पे आप एग्री या फिर डिसएग्री कर सकते हैं, लेकिन इन्होंने एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल दिया है यहाँ पर, और वो एग्जाम्पल दिया है इन्होंने मारुति का। इनका ये कहना है कि मारुति एक समय पर मार्केट लीडर हुआ करता था और आज की डेट में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे कंपटीशन काफ़ी ज़्यादा बढ़ गए हैं। हालांकि इनका डोमिनेंस अभी भी है, लेकिन अगर नंबर्स की आप बात करेंगे तो वो नंबर जो है काफ़ी ज़्यादा कम हो चुके हैं, यानी मार्केट शेयर मारुति का काफ़ी थोड़ा कम हुआ है डेफिनेटली। और मार्केट को यहाँ पे यही डर लग रहा है कि BAJAJ FINANCE हो सकता है कि मार्केट लीडर आगे आने वाले टाइम में भी रहे, लेकिन कंपटीशन इतना ज़्यादा बढ़ गया है जिसकी वजह से हो सकता है कि इनका मार्केट शेयर रिड्यूस हो जाए। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे दूसरे रीज़न की गिरावट के पीछे, तो वो रीज़न है यहाँ पे रेट्स का हाइक होना। जैसे जैसे यहाँ पे रेट्स हाइक होते जाएंगे, यहाँ पे मैनेजमेंट खुद ही कह रहा है कि लिक्विडिटी जो है वैसे वैसे आपको धीरे धीरे कम होती हुई देखने को मिल सकती है। किसी टाइम पे यहाँ पे इनका ये कहना है कि सात से आठ महीने पहले की अगर बात करें तो लगभग सात लाख करोड़ की लिक्विडिटी हुआ करती थी, जो कि फ़िलहाल इस टाइम पे अगर हम बात करें तो ऑलमोस्ट दस हज़ार करोड़ के आसपास आपको देखने को मिल सकती है। और इस रेट हाइक का जो इम्पैक्ट है वो इनके नेट इंटरेस्ट मार्जिन पर भी पड़ सकता है। अभी की अगर हम बात करें तो इनका जो मार्जिन है ऑलमोस्ट थर्टी सिक्स परसेंटेज है, जो कि फ़िलहाल हाईएस्ट एवर चल रहा है। अगर कोविड के पहले की बात करें तो इनके मार्जिन थर्टी टू से थर्टी फाइव के बीच में हुआ करते थे। लेकिन यहाँ पे इनका ये कहना है कि ये जो अच्छा समय है, ज़रूरी नहीं कि ये हमेशा ही जो है तो लंबे समय तक रह जाए। तो यहाँ पे इनका ये कहना है कि there will be a time for it to go back to thirty three percentage, यानी कि ये खुद बोल रहे हैं कि नेट इंटरेस्ट मार्जिन जो है आगे आने वाले समय में सॉफ्टर हो सकते हैं due to the rate hike and competitions. और दोस्तों यही दो मेन रीज़न है जिसकी वजह से BAJAJ FINANCE में हमें प्रेशर देखने को मिल रहा है। चलिए अपार्ट फ्रॉम that कुछ अच्छे पॉइंट्स की हम बात कर लें, ये दो तो नेगेटिव पॉइंट हो गए। यहाँ पे अगर बात किया जाए इनके ऐप के बारे में, चूंकि ये डिजिटलाइज करना चाह रहे हैं अपने चैनल को, और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इनका चैनल जो है तो टॉप फोर और फाइव में रैंक करता है। अगर आप गूगल प्ले में देखेंगे तो फाइनेंस सेक्टर में BAJAJ FINANCE जो है इसका ऐप काफ़ी अच्छे तरीके से ग्रो कर रहा है। और कंपनी के अगर क्वार्टरली परफॉर्मेंस की बात किया जाए सेक्टर वाइज, तो यहाँ पे भी हर एक सेक्टर में कंपनी ने बेहतरीन परफॉर्मेंस दी है। इसके अलावा लॉन्ग टर्म परफॉर्मेंस की अगर हम बात करें तो यहाँ पे एफ वाई सेवनटीन की अगर हम बात करें इनके बुकिंग्स की, तो यहाँ पे दस मिलियन लोन्स आपको देखने को मिलेगा। और वहीं पर अगर हम अभी की बात करें तो यहाँ पे last year, last financial year में इन्होंने twenty four point five million loan books जो हैं इन्होंने बुक किए हैं। और इनका ये मानना है कि इस साल जो है, इस फाइनेंशियल ईयर के एंड तक होते होते ये आपको 31 टू 32 मिलियन भी देखने को मिल सकता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं company in the long run अच्छा परफॉर्म करती हुई आपको देखने को मिल रही है। न्यू कस्टमर्स की बात करें, एफ वाई सेवनटीन तक इन्होंने 4 मिलियन न्यू कस्टमर्स ऐड किए हुए थे। पिछले फाइनेंशियल ईयर में इन्होंने 9 मिलियन न्यू कस्टमर्स ऐड किए हैं और इस साल की बात करें तो ये 10 से 11 मिलियन न्यू कस्टमर्स ऐड करने वाले हैं। तो अभी तक का यानी कि कंपनी का अगर लॉन्ग रन में परफॉर्मेंस देखा जाए तो काफ़ी अच्छा रहा है। अब सवाल आता है कि क्या ये दो रीज़न की वजह से BAJAJ FINANCE ख़त्म हो जाएगा, क्या ये क्रैश कर जाएगा पूरा? तो देखिए ऐसा है कि यहाँ पे ये मार्केट जो है ये अभी एस्टिमेट लगा रहा है, क्योंकि जब भी ऐसे कोई शक वाली चीज़ें होती हैं तो वहाँ पे मार्केट जो है नेगेटिव रिएक्ट करने लग जाता है। मार्केट शेयर और मार्जिन ये दो ऐसी चीज़ें हैं जो यहाँ पे मार्केट इन दोनों में से किसी के भी साथ कॉम्प्रोमाइज़ करना बिल्कुल भी पसंद नहीं करता है, और दोनों पे ही अगर खतरा आता है तो वहाँ पे डेफिनेटली मार्केट नेगेटिव रिएक्ट करेगा। अब देखिए ऐसे में क्या यहाँ पे BAJAJ FINANCE में कॉन्ट्रा बेट लेकर के इन्वेस्टमेंट करना चाहिए या नहीं, तो यहाँ पे ये दोनों ही चीज़ें आप पे डिपेंड करती हैं। अगर आपको यहाँ पे कंपनी के फंडामेंटल्स पे, मैनेजमेंट पे पूरा यकीन है कि कंपनी अपने मार्केट शेयर को मेंटेन करेगी, मार्केट लीडर रहेगी आगे आने वाले टाइम में, और जिस तरीके से अभी तक ग्रोथ दिखाती आई है वैसी ही दिखाती आएगी, तो डेफिनेटली आप इसमें इन्वेस्टमेंट के बारे में प्लान कर सकते हैं। वो कैसे करना है आगे हम डिस्कस करेंगे। दूसरा, अगर आपको यहाँ पे डाउट है कि कंपनी शायद परफॉर्म ना कर पाए तो मेरे हिसाब से आप वेट कर लीजिए क्वार्टर थ्री का, क्योंकि अगर वहाँ पे नंबर ख़राब हुए तो मार्केट को शक तो ऑलरेडी है, और अगर नंबर ख़राब आएंगे तो वहाँ उनका शक जो है धीरे धीरे यकीन में बदलने लगेगा, तो यहाँ पे और ज़्यादा आपको गिरावट देखने को मिल सकती है। लेकिन अगर कंपनी ने आउट परफॉर्म किया यहाँ पे क्वार्टर थ्री में, तो I think वो एक यहाँ पे टर्निंग पॉइंट हो सकता है इस स्टॉक के लिए। अब बात करते हैं कि क्या अभी सही समय है इन्वेस्टमेंट करने का या नहीं। तो अगर वैल्यूएशन पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो यहाँ पे पी ऑलमोस्ट 41 का चल रहा है और पिछले पाँच साल के हिस्टोरिकल पी की बात करें तो वो 51 है। तो वैल्यूएशन के हिसाब से यहाँ पे कंफर्ट आपको देखने को मिलेगा। इनफैक्ट 10 साल के अगर आप वैल्यूएशन देखेंगे जो कि 48 का हुआ करता था मीडियन, वहाँ से भी अगर आप कंपेयर करें 41 का पी BAJAJ FINANCE का, तो वैल्यूएशन पॉइंट ऑफ व्यू से यहाँ पे BAJAJ FINANCE अभी अट्रैक्टिव है। लेकिन अब बात कर लेते हैं यहाँ पे करेक्शन की, तो क्या ऑल टाइम हाई से यहाँ ये स्टॉक अच्छे करेक्शन पर अवेलेबल है? तो I think यहाँ पे अभी उतना ज़्यादा करेक्शन हुआ नहीं है और आगे आने वाले टाइम में थोड़ा सा यहाँ पे करेक्शन हो सकता है जिस तरीके से चार्ट पैटर्न दिख रहे हैं। आरएसआई की बात किया जाए तो फिलहाल 34 का चल रहा है, तो ओवरसोल्ड अभी उतना ज़्यादा हुआ नहीं है। और देखिए लिटरली अगर मैं बताऊं तो अभी मार्जिन ऑफ सेफ्टी वाले लेवल BAJAJ FINANCE में नहीं आए हुए हैं। देखिए मार्जिन ऑफ सेफ्टी वाले लेवल कैसे आपको फाइंड आउट करना है, एक मैं एग्जांपल आपको दे देता हूं। अभी रिसेंटली, रिसेंट टाइम पे जो स्टॉक चल रहा है उसका मैं एग्जांपल देता हूं आपको। यहाँ पे आप जो ये, अ, पी वाला ट्रेंड देख रहे हैं ये है dmart का। dmart की अगर हम बात करें तो यहाँ पे अभी फिलहाल का पी चल रहा है और अगर आप पाँच साल के हिस्टोरिकल पी को देखेंगे तो वो 140 का है। अब यहाँ पे अगर आप चार्ट में देखेंगे तो आपको ऑल टाइम हाई से यहाँ पे ये स्टॉक जो है ऑलमोस्ट यहाँ पे थर्टी परसेंटेज के करेक्शन पर अवेलेबल है। इनफैक्ट अगर आप 6000 से देखेंगे तो यहाँ से करेक्शन जो है ये और ज़्यादा आपको देखने को मिलेगा, लेकिन फिलहाल ऑल टाइम हाई से थर्टी परसेंटेज के करेक्शन पर अवेलेबल है। एंड यहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंटली अगर आप यहाँ पे आरएसआई को देखेंगे, आरएसआई देखिए काफ़ी ज़्यादा ओवरसोल्ड हो चुका है, यहाँ पे 23 का आरएसआई चल रहा है। एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे ये बताना चाहूँगा कि अगर आप पूरे साल भर का ट्रेंड देखें तो most of the time stock जो है 4000 के ऊपर ट्रेड किया है। यहाँ पे बहुत कम समय के लिए ये स्टॉक यहाँ पे ट्रेड किया है, यानी कि ये हाई डिमांड जोन है डीमार्ट के लिए। इसके अलावा अगर हम डिलीवरीज की बात करें तो आप देखेंगे परसेंटेज ऑफ डिलीवरी यहाँ पे कितनी ज़्यादा आपको देखने को मिलेगी। डीमार्ट की मैं बात कर रहा हूँ, यहाँ पे इनफैक्ट 82 परसेंटेज तक की डिलीवरी आपको देखने को मिल रही है। तो कहने का मतलब कि ये आपका एक डिमांड वाला जोन आ जाता है, मार्जिन ऑफ सेफ्टी वाला जोन आ जाता है और इसी जोन में लोग बाग बाई करते हैं और फिर ये साढ़े चार, साढ़े साढ़े चार हज़ार, चार हज़ार छः सौ के आसपास सेल कर देते हैं। अब बात करते हैं BAJAJ FINANCE की, तो क्या यहाँ पे अगर हम करेक्शन की बात करें तो कितना अवेलेबल है? यहाँ से 15 परसेंटेज का ये करेक्शन अवेलेबल है, तो उतना बड़ा करेक्शन अवेलेबल नहीं है। मैंने पहले भी आपको वीडियो में एक बार बताया था कि अनटिल और अनलेस किसी लार्ज कैप में 25 से 30 परसेंटेज का करेक्शन आपको ना मिल जाए तब तक आप वहाँ पे मार्जिन ऑफ सेफ्टी वाला गेम प्ले नहीं कर सकते हैं। और यहाँ पे अगर आप देखेंगे पूरे साल में तो जो हाई डिमांड जोन वाला अगर एरिया आप देखें वॉल्यूम के हिसाब से तो वो एरिया जो है वो ये निकल के आता है, ये निकल के आता है, यानी 6500 के नीचे यहाँ पे एक अच्छा हाई डिमांड जोन वाला एरिया आपको निकल के मिलेगा। और यहाँ से अगर आप इन्वेस्टमेंट की प्लानिंग करते हैं तो 6500 से आप जो है तो स्टार्ट कर सकते हैं, क्योंकि ये एक अच्छा यहाँ पे सपोर्ट जोन निकल के आया है। इनफैक्ट अगर आप पूरे साल देखेंगे तो ये टाइम पे मतलब stock most of the time जो है ये स्टॉक जो है 6500 के ऊपर आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद जो नेक्स्ट लेवल होगा वो 500 नीचे आप यहाँ पे ले लीजिए, जो कि 6000 का लेवल होगा, और उसके बाद यहाँ पे साढ़े पाँच हज़ार के लेवल। तो ये लेवल जो है आप चाहें तो नोट कर सकते हैं और इस तीन ट्रेंच में आप चाहें तो अपनी इन्वेस्टमेंट की प्लानिंग को कर सकते हैं। बाकी दोस्तों BAJAJ FINANCE के बारे में आपकी क्या राय है, आप चाहें तो कमेंट सेक्शन में अपने विचार को व्यक्त कर सकते हैं। वीडियो अगर इन्फॉर्मेटिव लगा हो, नॉलेजेबल लगा हो तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं। Do not forget to subscribe our channel. Thanks for watching the video.